दोस्तो स्वागत है आपका Poker Go India के चैनल पर जहां आप देख सकते हैं दुनिया के बेस्ट इन बिगेस्ट लाइफ पोकर हैंड चलिए सीधा आक्शन में यह एक हाई-स्टेक्स पोकर हैं जहां सभी प्लेयर्स लगबग 250,000 डॉलर्स यानी दो करोड रुपए के साथ खेल रहे हैं Krish Menon हस्ते हस्ते पोकेट फोर्स के साथ कॉल करते हैं थाउजन डॉलर्स Garrett Edelstein किंग तेन सूटेड के साथ Edelstein रेस करते हैं तो 4,000 डॉलर्स एंड टॉम दौन हस्नोमन पोकेट एट्स के साथ क्या टॉम दौन कॉल करेंगे तॉम दौन जस्त कॉल और जॉन रबर्ट बॉलांड जैक क्वीन ओफ सूट के साथ कॉल करते हैं काफी लूस कॉल लेकिन उनके पास दीलर बटन है यानि बेस्ट पोजिशन है ऑन दे टेबल अक्शन इस बाक उन क्रिश मैनन जो कॉल करते हैं और अभी चार प्लियर्स देखेंगे हमारा फ्लॉप फ्लॉप है जैक उफ क्लब्स, सेवन उफ क्लब्स, नाइन उफ ताइमंड्स मैनन के अलावा सब के पास इस बोर्ट से थोड़ा कनेक्शन है तॉम द्वान के pocket eights के साथ उनके पास एक gutshot straight draw है कैरिट एडलस्टाइन के पास double gutty है यानी उनके पास queen या eight के साथ straight complete करने के chances है और जोन रोबर्ट बलाप्ट के पास top pair है वित queen kicker मैनन चेक्व, एडलस्टाइन bets $9,000, action is now on तॉम द्वान Tom Dawn अपने pocket eights इतने आसामी सी नहीं छोड़ना चाहते हैं वो call करते है और Beland भी call करते है Men in folds and three players lead to the turn Turn is the queen of spades यह एक action card है क्योंकि Edelstein का straight complete हो चुका है और Beland ने अभी अपना top two pair बना लिया है लगता है यहाँ पे कुछ firing होने वाली है Garrett Edelstein काफी poker-faced expression के साथ bet करते है $45,000 in the pot और Edelstein bet करते है $20,000 काफी अच्छी sizing है यह गिवन ही वांट सकॉल Tom Dawn quickly folds और Beland instant call करते है we are heads up और river is three of hearts यह Edelstein के लिए अच्छा card है क्योंकि यहाँ पर flush draw मिस हो चुका है और 10 के साथ जो straight draw था वो भी मिस हो चुका है तो Beland यहाँ पर अपने top two pair के साथ काफी confident होंगे और Edelstein कितना भी bet कर दे Beland का यहाँ फोल्ड करना काफी मुश्किल होगा और Edelstein bet करते है 125,000 दॉलर्स और Beland का instant call Edelstein shows his nuts straight और Beland अपने cards मुख कर देते है $335,000 का pot यानि लगबग धाई करोड से बड़ा pot जाता है Garrett Edelstein को comments में बताईए क्या John Robert Beland वहाँ पे Jack Winoff फोल्ड कर सकते थे और अगर कर सकते थे तो क्यूं? ऐसा और content के लिए हमारे channel पर जाए पर जाने से पहले do hit the like and subscribe button